Hello friends, welcome in Kainat kitchen. स्वागत है आप सबका मेरे किचन में। आज मैं आप लोगों को एक मिठाई की recipe बताने जा रही हूँ, यानी kaju katli की recipe. इस recipe को फॉलो करते हुए आप घर पर ही एकदम मुंह में घुल जाने वाली kaju katli बना सकते हैं, वो भी कम सामान के साथ। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं लगभग हाफ कप चीनी ले रही हूँ। आप जिस कटोरी से चीनी नापे उसी कटोरी से आपको पानी नापना है। इससे आपकी परफेक्ट kaju katli बनेगी। और उसी कप से मैं यहाँ पर उसके आधा पानी ले रही हूँ, यानी हाफ कप चीनी और वन फोर्थ कप पानी। हमें इसकी एक तार की चाशनी तैयार करनी है, तो इसलिए हमें मेजरमेंट का खास ख्याल रखना पड़ेगा। अब इस चाशनी को हम चलाते हुए अच्छे से घोलेंगे पानी में, और आँच को हमें मीडियम टू लो ही रखना है। चीनी को घोलना फ्रेंड्स इसलिए ज़रूरी है, अगर ये नीचे बैठ गई तो ये कैरेमलाइज्ड हो जाएगी। तो इस तरह से चलाते हुए हमें सबसे पहले चीनी को घोल लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी अच्छे से पानी में घुल गई है। अब इसी तरह से हम बॉईल करते हुए इसकी एक तार की चाशनी तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी एक तार की चाशनी रेडी है। इस तरह से फिंगर के बीच में रखते हुए हम चेक करेंगे। ये देखिए एक तार बन रहा है, यानी हमारी चाशनी एकदम परफेक्टली रेडी हो चुकी है। अब बारी है इसमें काजू डालने की। आप फ्रेंड्स काजू को पल्स पे देते हुए ग्राइंडर में पीस लीजिए, बीच बीच में छानते हुए, तो काजू पाउडर रेडी हो जाएगा। एकदम स्पीड पर मत पीसिएगा, वरना इसका एक पेस्ट फॉर्म बन जाएगा, यानी ये काजू जो है अपना ऑयल रिलीज़ कर देगा। ये देखिए, एक कप के काजू पाउडर ले रही हूँ और साथ में एक चौथाई कप मिल्क पाउडर। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालेंगे तो इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। और अगर आपको नहीं डालना है तो आप मत डालें, सिर्फ काजू से ही आप kaju katli बना लीजिए, उसका भी फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। इस तरह से इसको मिक्स करते हुए हल्की आंच पे हमें इसे मिक्स करना है अच्छे से, ताकि ये नीचे लगे नहीं। अगर ये नीचे लग गई तो फिर kaju katli का जो टेस्ट है वो बहुत ही ख़राब आएगा, तो इसलिए हमें इसमें थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी। ये देखिए, इस तरह से किनारों से छुटाते हुए हम इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए, एकदम स्मूथ पेस्ट, स्मूथ मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे थोड़ा और स्मूथ करने के लिए मैं इसमें डालूंगी घी। एक से दो छोटे चम्मच मैं घी ले रही हूँ। इससे हमारी जो kaju katli एकदम परफेक्टली सेट होगी। ये देखिए, इसने घी डालते ही कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, यानी हमारा मिक्सचर जो है वो रेडी होना चालू हो गया है। ये देखिए, एकदम परफेक्टली रेडी हो चुका है। गैस ऑफ कर देंगे और अब इसे हम एक ग्रीस की हुई प्लेट या फिर ट्रे में निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं ग्रीस की हुई प्लेट ले रही हूँ। अगर आपके पास केक टिन है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं स्क्वायर शेप का। मेरे पास नहीं है इसलिए मैं इसे प्लेट में ही सेट करने वाली हूँ। इस तरह से चम्मच से इसे फैला देंगे।
और मैं ज़्यादा इसे पतला नहीं बनाने वाली हूँ, हल्का सा मोटा ही रखूँगी। ये देखिए, इस तरह से स्क्वायर शेप दे देंगे इसे हम। थोड़ा सा इसे सजा लेते हैं क्योंकि हम फेस्टिवल सीज़न के लिए बना रहे हैं। ये चांदी का वर्क मैं इस पर लगा रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके बिना भी इसे कट कर सकते हैं। अब इसे पूरी तरह से मैं चांदी के वर्क से डेकोरेट कर लूँगी। ये देखिए, अब बारी है इसकी कटिंग की। तो कटिंग मैं यहाँ पर पहले लंबा लंबा इसे कट करने वाली हूँ। आप चाहें तो स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से पहले हम इसे लंबाई में कट करेंगे, उसके बाद हम इसे इस तरह से साइड से कट करेंगे। इसे हमें एकदम परफेक्टली kaju katli जैसा शेप मिलेगा। देखिए, इस तरह से बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी इसे कट करने में। बिल्कुल स्मूथ और सिल्की टेक्सचर बना है हमारे मिक्सचर का और एकदम मुंह में घुल जाने वाली kaju katli बनेगी ये। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको और भी स्वीट recipe चाहिए तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और मैं उनका लिंक आपको आई बटन में दे दूंगी, जिससे आप डायरेक्टली वो video वॉच कर सकें। ये देखिए, हमारी kaju katli रेडी है। अब इसे एक सर्विंग प्लेटर में निकाल लेंगे हम। तो लीजिए फ्रेंड्स, हलवाई जैसी हमारी kaju katli रेडी है और वो भी बहुत ही कम सामान के साथ हमने बनाई है। आप भी इस फेस्टिवल सीज़न में इस recipe से ज़रूर kaju katli रेडी करें। ये देखिए, लग रही है ना एकदम परफेक्ट और एकदम यमी डिलीशियस। फ्रेंड्स, अगर आपको recipe अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और video को प्लीज़ लाइक करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और अच्छी सी और एकदम नई recipe के साथ। Till then, bye bye.